फिरोजा मात के थाना दक्षडी के तिलग भवन के चूड़ी दुकान में लगी भैंकर आग, लाकों का माल बेकाबू आग में जलकर हुआ स्वाह, मौके पर पहुंची फायर बिग्रेड ने कड़ी मशक्कत के बाद बेकाबू आग पर काबू पाया, आग की लपेट और आस पुलिस फोर्स के साथ दमकल गाड़ियां आग बुजाने के लिए आ गई, फायर बिग्रेड करमचारियों की कड़ी मशक्कत के बाद बेकाबू आग पर बड़ी मुश्कित से काबू पाया जा सका, आग लगने की वज़ा बिजली शार्ट सरकिट होना बताया जा रहा है, हाला कि आग से हुआ नुकसान का आकलन नहीं हो सका, लेकिन अनुमाल लगया जा रहा है, करीब दो से तीन लाकी हानी हुई है, फिलाल पुलिस मामले की चार्च में जुट गई है, फिरोजा बास से जिलासमवाद दाता राजेश कुमार शर्मा अभी निउस चैनल अग लगया है और तो यह फिरोजा प्राद नुकसान लगबग कितना हो उचका होगा है तो आग बदिने के कारी पता चरेगा क्ऱका कि लगवाद तो इस तहब आप अधाप कर अजय कुमार बुख्ता अजय जी आग लगया कहां लगया और कैसे लगये यह आग आज़ा तो इसमें और सब मार्वे एक है चाह दुकान मुद्रा उड़ली आग लगी किस इच की दुकान है और काश की चूरियों की दुकान है कि लगवा कितने बजे आग लगी है यह लगवा लगवा नो बजे के बाद लगवा कैसे लगी यह साथ शर्ट किर्ट से बता लेकिन वदू सूट और साड़ी एक ऐसा शोरूम जहां मिलते हैं आपको बहतरीं डिजाइनर कपड़े जो चर्चित है अपने डिजाइनर सूट और साड़ी के लिए मत्रा शहर में शीक्र पधारे वदू सूट साड़ी और किट्स वियर क्रिश्ना नगर मत्रा